हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और Basic Chemistry में आज आपको समझाने वाला हूं IUPAC Nomenclature में एल्डिहाइड समूह के नॉमेनक्लेचर, मतलब एल्डिहाइड समूह का मैं आपको आज IUPAC नामकरण समझाने वाला हूं। बेसिक से समझाऊंगा, बिल्कुल जीरो लेवल से अंत तक देखिए, क्योंकि इसके पहले भी कई सारे वीडियो मैंने IUPAC Nomenclature के बनाए हैं जो कि आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे या कि डिस्क्रिप्शन पे मैं लिंक दे दूंगा, वहां से आप देख लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टूडेंट यहाँ पे यही समझना है कि एल्डिहाइड समूह पहचानोगे कैसे कि ये एल्डिहाइड समूह है वाकई में, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे एक समूह बता रहा हूं, ये सी एच ओ स्टूडेंट, ये सी एच ओ है। जिस भी कार्बनिक यौगिक में सी एच ओ आपको दिखाई देगा, क्या सी एच ओ दिखाई देगा स्टूडेंट, तो उसे आप समझोगे कि इसमें एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक है ना। एल्डिहाइड समूह सी एच ओ पहचान है, सी एच ओ मतलब एक कार्बन के साथ एच और हाइड्रोजन। जैसे यहां पर इसको मैं यदि कह दूं तो ये ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बनाता है और एच एक सिंगल बॉन्ड के रूप में रहता है। ऐसा भी यदि दिख जाए, समझ है ना, ऐसा भी यदि आप दिख जाए तो स्टूडेंट आपका क्या कहलाता है, एल्डिहाइड ग्रुप कहलाता है। अब कुछ जैसे मैं आपको क्या करता हूं, फार्मूला लिखकर बताता हूं। जैसे यहां पर लिखता हूं C H three C H O, ये लिख दिया मैं, ठीक है ना। इसके बाद स्टूडेंट एक लिख दिया एच सी एच ओ, इसको मैंने लिख दिया। देखिए इस पे भी सी एच ओ है, इस पे भी सी एच ओ है। इसके बाद स्टूडेंट मैंने कर दिया C two H five C H O, ये देखिए तीन मैंने यौगिक लिख दिया। अब तीनों में सी एच ओ है तो तीनों के तीनों एल्डिहाइड समूह के यौगिक हैं, ये तो पता हो गया, कॉमन चीज है। इस पे एक कार्बन है, इस पे दो कार्बन है, इस पे तीन कार्बन है। यदि स्टूडेंट आपसे कह दिया जाए कि एक से दस तक के कार्बनिक यौगिक में जो नॉमेनक्लेचर देते हैं कार्बन की संख्या को, तो आप लोग आसानी से बता सकते हो यदि आप मेरे वीडियो को देखते हैं। एक कार्बन को मेथ, दो कार्बन को एथ, है ना, फिर prop but pent hex hept oct non dec. नहीं बनता तो लिख लो meth eth prop but pent hex hept oct non dec. जैसे यहां पर स्टूडेंट एक कार्बन है तो अपन मेथ से काम चलाएंगे, दो कार्बन है तो एथ, तीन कार्बन है तो प्रोप, फिर ऐसे but pent hex hept oct non dec, ऐसा आप चलते जाओगे, ठीक, चीजें समझो। अब इनका थोड़ा सा मैं सामान्य नामकरण बता देता हूं, फिर IUPAC नामकरण बताऊंगा। ये तीन यौगिक हैं क्योंकि कार्बनिक जब आपका रिएक्शन आता है, कार्बनिक कंपाउंड की जो रिएक्शन आता है स्टूडेंट हमेशा ध्यान रखिएगा, जो आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड का जो रिएक्शन होता है तो इनमें से ये जो तीन यौगिक आपको दिख रहे हैं ना, बार बार आएंगे। जब भी आप एल्डिहाइड ग्रुप पढ़ोगे, एल्डिहाइड ग्रुप का ऑक्सीकरण, एल्डिहाइड ग्रुप का अपचयन, एल्डिहाइड ग्रुप का हैलोजनीकरण, एल्डिहाइड ग्रुप का आपका भौतिक गुण, रासायनिक गुण, तो उस पे ये जो तीन यौगिक हैं इन्हीं का सबसे ज्यादा प्रयोग होता है, जिसका साधारण नाम भी आपको पता होना चाहिए। तो एक कार्बन स्टूडेंट, इसका नाम होता है फॉर्मेल्डिहाइड, साधारण नाम मैं कह रहा हूं फॉर्मेल्डिहाइड, इसका नाम क्या है, फॉर्मेल्डिहाइड, ठीक, इसका फॉर्मेल्डिहाइड है। इसमें दो कार्बन है, ठीक है ना स्टूडेंट, तो इसका नाम है एसीटेट से बनता है एसिटल्डिहाइड। क्या बनता है, एसिटल्डिहाइड।
साधारण नामकरण बता रहा हूं, आईयूपीएसी भी बताऊंगा, ठीक है ना। यहां पर स्टूडेंट तीन कार्बन है, दो एक तीन, तो प्रोपेन एल्डिहाइड, प्रोपेन एल्डिहाइड, ये तीन नाम तो ये साधारण नाम है, इनको आपको ये नहीं समझना कि आईयूपीएसी नामकरण, ये आईयूपीएसी नाम नहीं है स्टूडेंट, ये साधारण नाम है। ये क्या है? साधारण नाम है, ठीक। ये साधारण नाम बिल्कुल लिख लो, आगे चलकर ऑर्गेनिक जब आप केमिस्ट्री पढ़ोगे स्टूडेंट, जो एल्डिहाइड ग्रुप पढ़ोगे तो यहाँ ये जो तीन फार्मूले हैं H C H O, C H three C H O, C two H five C H O, बार बार आपको परेशान करेगा, इसलिए मैं आपको कॉमन नेम बता दिया, जो बेसिक चीजें वो करा रहा हूं। अब इन्हीं का स्टूडेंट आईयूपीएसी नामकरण कराता हूं, देखिएगा थोड़ा सा, फिर लंबे श्रृंखला वाले आपको कार्बनिक यौगिक मिलेंगे जिनका आपको नामकरण करना होगा। तो याद रखना स्टूडेंट, हमेशा लास्ट में आपका सी एच ओ में आईयूपीएसी नामकरण करते समय बस इतना याद करो, अंत में अल जोड़ देना है। क्या अल जोड़ देना है? क्या जोड़ना है? अल जोड़ना है। क्या स्टूडेंट? अल जोड़ना, ध्यान रखिएगा, क्या जोड़ना है? अल जोड़ना है। तो देखिएगा थोड़ा सा मैं नाम इस पे सबका बताता हूं। जहां पे एक कार्बन है स्टूडेंट, तो एक कार्बन को मेथ बोलते हैं कि नहीं बोलते? मेथ है ना, तो मेथ से मेथेन बनता है और एन में हटा करके अल जोड़ देंगे तो मेथेनल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मेथेनल हो जाएगा, देख सकते हो मेथेनल। क्या होगा स्टूडेंट? मेथेनल, मेथेनल हो गया। अब आप आसानी से आगे वाले बता सकते हो, दो कार्बन है तो इसका हो जाएगा एथेनल। क्या हो जाएगा स्टूडेंट? एथेनल, ठीक है। इसके बाद तीन कार्बन है तो तीन कार्बन का क्या हो जाएगा? मेथ एथ प्रोप, तो प्रोपेनल। क्या हो गया स्टूडेंट? प्रोपेनल। चीजें क्लियर? मतलब एक कार्बन है, एक कार्बन यहां पर, तो एक कार्बन से होता है मेथ से, मेथ से बनता है मेथेन, एन को हटाकर अल जोड़ दो। दो कार्बन है, इस पे दो कार्बन है, देख सकते हैं, तो दो कार्बन से होता है एथ, एथ से बनता है एथेन, एथेन में से एन हटा करके एल जोड़ो तो एथेनल। इसी प्रकार तीन कार्बन है तो प्रोप से, प्रोप से बनता है प्रोपेन, और प्रोपेन से एन हटाकर एल जोड़ दो स्टूडेंट लास्ट में, तो आपका बन जाता है प्रोपेनल। एक सिंपल तरीके से समझाता हूं जो कि आप आसानी से कर सकते हो, कुछ भी नहीं है मेरे भाइयों, ठीक है ना। अब यहां पर मैं आपको और कुछ कार्बनिक कंपाउंड लिख देता हूं। यहां पर जैसे मैं कह दूं यहां पर सी थ्री है और एच कितना हो जाएगा स्टूडेंट, छह दूनी और तीन दूना छह एक सात, सी थ्री एच सेवन हो गया और सी एच ओ है। इसका आपको बताना है तो आप सिंपल तरीके से बता सकते हो कि कितने कार्बन है, मेथ एथ प्रोप है ना, और ब्यूट हो गया, तो ब्यूट से हो जाएगा स्टूडेंट ब्यूटेनल। क्या हो जाएगा? ब्यूटेनल। तो आसानी से ये आईयूपीएसी नामकरण इस प्रकार के कार्बनिक कंपाउंड के आप लोग बता सकते हो। अब एक श्रृंखला वाला आपको क्या मिल जाए, कार्बनिक यौगिक मिल जाए, उसमें सी एच ओ रहे तो फिर आप क्या करोगे? अब जिनका प्रयोग बार बार होता है उन्हीं कार्बनिक यौगिक को मैंने यहाँ पे जो तीन कार्बनिक यौगिक है लिखा था, प्लीज आप लोग इसको तो बिल्कुल याद कर लेना, केमिस्ट्री में ध्यान रखना। चलिए आगे चलते हैं स्टूडेंट, अपन एक लंबी श्रृंखला ले रहे हैं, देखिएगा। जैसे यहां पर मैंने कह दिया कि कार्बन की संख्या यहां पे सात है, एक दो तीन चार पांच छह सात। अब इसमें कहीं भी मैंने सी एच ओ जोड़ दिया, जैसे यहां पर सी एच ओ जोड़ दिया, तो ध्यान ये रखना है मेरे भाइयों, ध्यान ये रखना है कि यदि किसी कार्बनिक यौगिक में, यदि किसी कार्बनिक यौगिक में सी एच ओ समूह जुड़ा हुआ है तो नंबरिंग वहीं से करेंगे जहां से सी एच ओ जुड़ा रहेगा, क्योंकि स्टूडेंट सी एच ओ में भी कार्बन है। जैसे मैं यहां पर इसका वैलेंसी कंप्लीट कराता हूं तो तीन एच जोड़ दूं, दो वैलेंसी है तो दो एच जोड़ दूं, दो वैलेंसी है और एक ये तीन तो एक एच जोड़ दूं, यहां पर दो एच जोड़ दूं, यहां पर दो एच जोड़ दूं, यहां पर दो एच जोड़ दूं, यहां पर तीन एच जोड़ दूं। ये जोड़ने का तरीका कहां से आया? कार्बन की टोटल वैलेंसी होती है चार। कोई भी कार्बनिक यौगिक आपने लिख दिया मनमौजी जोड़ दिया, ऐसा नहीं है। कार्बन की वैलेंसी होती है चार और चार वैलेंसी के आधार पर ही हम अपने आप से जोड़ते हैं, ठीक है ना। चलिए अब आप कहोगे कि इसका नामकरण कैसे लेंगे, देखना मेरे भाइयों अच्छे से समझना है। इसमें आपको एक लंबी श्रृंखला चूज करनी है और वही लंबी श्रृंखला होनी चाहिए जिसमें सी एच ओ हो, सी एच ओ उसमें प्रेजेंट होना चाहिए। सी एच ओ यदि प्रेजेंट नहीं रहेगा तो आपका IUPAC नामकरण गलत हो जाएगा। तो यहां पर देख सकते हो सी एच ओ है। अब नंबरिंग करना है आपको, नंबरिंग आसानी से कर दोगे। कैसे? जैसे मैं कह दूं ये पहला, वहीं से नंबरिंग करना जहां सी एच ओ हो। ये पहला हो गया स्टूडेंट, ये दूसरा हो गया, फिर तीसरा हो गया, फिर चौथा हो गया, फिर पांचवा हो गया, फिर छठा हो गया। अच्छा एक काम करते हैं, इसका साधारण नाम लिख देंगे, लेकिन कुछ तो और बच गया है जो एक्स्ट्रा बचा हुआ है। यहां पर एक देख सकते हो आप, यदि मिला दे तो बनता है सी टू एच फाइव। इसका यदि एल्किल समूह है, इसका नाम यदि मैं कहूं आपसे तो आप बता दोगे दो कार्बन से एथेन, एथेन से एथिल बनता है, तो ये हो गया एथिल। कितने नंबर पे जुड़ा हुआ है मेरे भाई एथिल? तो दो नंबर पे जुड़ा हुआ है, तो टू एथिल कर दिया हमने। कितने नंबर पे जुड़ा हुआ है? टू एथिल कर दिया हमने, ठीक है स्टूडेंट। इसके बाद यहां से शुरू हो जाओ, meth eth prop but pent hex, तो हेक्सेन ऐसे स्टूडेंट हेक्सेन नल कर सकते हो या हेक्सेन वन अल कर सकते हो, ठीक है। क्या कर सकते हो? हेक्सेन नल कर सकते हो या हेक्सेन वन अल कर सकते हो। अब इसके बाद दूसरा कंपाउंड लेते हैं स्टूडेंट, जिसमें कुछ और समूह जुड़े हों और सी एच ओ समूह रहे, ठीक है। चलिए आपको दो तीन आपको यदि मैं यहाँ पे करा दूंगा तो आप फिर किसी भी समूह का नाम आ, आसानी से कर सकते हो। जैसे मैं एक यहां पर कार्बनिक ही, आप कार्बनिक श्रृंखला भी अपने से बना सकते हो, ये मैं कहीं याद नहीं किया हूं, बस बैलेंसी के आधार पर। जैसे यहां पर मैं, मैंने पांच कार्बन लिख दिया, एक दो तीन चार पांच, और एक के साथ मैंने कोशिश की कि सी एल जोड़ दिया। सी एल के बाद मैंने सोचा कि यहां पे सी एच ओ जोड़ दूं, क्या जोड़ दूं? सी एच ओ। यहां पे जोड़ता हूं स्टूडेंट, सी एच ओ यहां पे जोड़ता हूं, यहां पे सी एच ओ जोड़ दूं।
ये जोड़ दिया सी एच। अब कार्बन की वैलेंसी के आधार पर हाइड्रोजन जोड़ दो, तो देखो यहाँ पर एक कार्बन के साथ एक बैलेंसी है, तो यहाँ पर तीन जोड़ना पड़ेगा, एक दो तीन के साथ बंधा हुआ है तो एक हाइड्रोजन जोड़ना पड़ेगा। यहाँ पर दो बंध ऑलरेडी है तो दो हाइड्रोजन जोड़ने पड़ेंगे, तो दो हाइड्रोजन मैंने जोड़ दिया। ध्यान दीजिएगा। इसके बाद मेरे भाइयों यहाँ पर देखो एक दो, तो दो हाइड्रोजन जोड़ना पड़ेगा, क्लियर। इसके बाद ये कार्बन है एक दो, तो दो हाइड्रोजन यहाँ पे जोड़ देते हैं। इस प्रकार से स्टूडेंट यहाँ पे जो है आपका क्या बन चुका है, कार्बनिक श्रृंखला बन चुकी है। इसमें क्लोरीन जुड़ा हुआ है, इसमें क्लोरीन जुड़ा हुआ है, दूसरा भी एल्किल समूह। तो चलो भैया इसका पहले आप लोग एक श्रृंखला बनाओ जिसमें सी एच ओ उसको तो लेना ही पड़ेगा, यहां तक आप। अब इस क्लोरीन में ध्यान रखना, कभी भी क्लोरीन में कभी भी कार्बन काउंट नहीं होता है, क्योंकि क्लोरीन का सीएल होता है उसमें कार्बन होता ही नहीं है, इसलिए कभी कंफ्यूज मत होना, ठीक है। क्लोरीन में कभी आपको स्टूडेंट सीएल को कार्बन नहीं चूज करना है, ठीक है। तो चलो इसका नामकरण कर देते हैं। तो यहाँ वन हो गया, यहाँ टू हो गया, यहाँ थ्री हो गया, यहाँ फोर हो गया, यहाँ पर फाइव हो गया, ठीक है ना। इसके बाद स्टूडेंट क्या करेंगे, ये फाइव नंबर पे क्लोरो, तो यहां पर यह ध्यान देना है कि क्लोरो कहां से स्टार्ट होता है, सी से होता है। और ये दो नंबर पे कुछ जुड़ा हुआ है, ये क्या जुड़ा हुआ है, मेथिल। मेथिल क्या शुरू होता है, एम से। बताओ कौन पहले आता है, सी आता है पहले कि एम आता है पहले, कौन आता है, सी आता है कि एम आता है? तो यहां पर आप जरूर बता सकते हो कि पहले सी आता है, सी आता है ना। तो देखो भैया क्या होगा, यहां पर मैं कर देता हूं नामकरण कंप्लीट। तो कितने नंबर पे, पांच नंबर पे क्लोरो जुड़ा हुआ है, तो फाइव क्लोरो, एबीसीडी में आप लोग इसको जानोगे, तो पांच नंबर पे क्लोरो, फिर दो नंबर पे क्या जुड़ा हुआ है, मेथिल है स्टूडेंट, मेथिल समूह है, ठीक है। फिर मेथ एथ प्रो ब्यूट पेंट, तो स्टूडेंट पेंटेन, और यहां पर आप कर दोगे क्या, वन नंबर पे अल, तो पेंटेन वन अल। देखो सिंपल तरीके से आप इसको कर लिए। तो चलिए एक और कर लेते हैं स्टूडेंट जो लास्ट होगा, क्योंकि देखिए अभी मैं बेसिक चीज करा रहा हूं, तो यदि मैं आपको यहाँ पे दो चार भी फार्मूले बता दे रहा हूं तो मेथड आपको पता हो जाएगा, तो आप आसानी से कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड का नामकरण कर सकते हो। और सभी ग्रुप का करा रहा हूं, जैसे एल्डिहाइड ग्रुप का करा दिया, एल्कोहल समूह का हो गया है ना, इसी प्रकार से स्टूडेंट हैलोजन समूह का नामकरण। तो इस तरह से मैंने कई सारे समूह को कराया है जो कि आप लोग सर्च करके देख सकते हो। चलिए एक मैं फिर से लेता हूं, लेकिन कार्बन की यहाँ पर संख्या स्टूडेंट छह ले रहा हूं। देखिएगा कार्बन की टोटल संख्या कितना ले रहा हूं, छह, एक दो तीन चार पांच और छह। थोड़ा सा बड़ा अक्षर बना दिया इस बार। चलिए इस पे मैं कुछ और चीजें ऐड कर रहा हूं। यहां पे मैं कर देता हूं क्या, यहां पे कर देता हूं सी एच ओ, और इसके साथ एक के साथ क्लोरीन जोड़ दिया, एक के साथ ब्रोमीन जोड़ दिया। अब कहो कि इतना लंबा चौड़ा क्यों पढ़ा रहे हो सर? चलो भैया कोई दिक्कत नहीं, दो ग्रुप जुड़ गए, मल्टीपल ग्रुप जोड़ करके भी बताऊंगा, लेकिन अभी मैं बेसिक बता रहा हूं इसलिए इतना टफ नहीं बताने की कोशिश करता हूं। चलिए भैया हाइड्रोजन की कहां कहां पर ऐड लगेगी, तो यहां पर एक बांड है तो तीन जोड़ दो, दो बांड है तो दो जोड़ दो, तीन बांड है तो एक जोड़ दो, तीन बांड है तो एक जोड़ दो, यहां पे तीन बांड है तो एक जोड़ दो, सिंगल बांड है तो थ्री जोड़ दो। अब यहां पे आप लोगों को एक चीज और समझ में आया होगा कि कितने कार्बन के साथ, सॉरी कार्बन के साथ कितने हाइड्रोजन जोड़ना पड़ता है और कब जोड़ना पड़ता है, कैसे जोड़ना पड़ता है, वो चीज भी आप यहाँ पे सीख गए होंगे। अब हमको कार्बनिक श्रृंखला को चूज करना है तो सबसे लंबी श्रृंखला चूज करनी होती है, तो इसको हमने चूज कर लिया। चूज कर लिया स्टूडेंट। नंबरिंग कहां से करेंगे, तो मैंने बताया था नंबरिंग वहीं से करेंगे जहां पे सी एच ओ समूह है। और केवल सी एच ओ समूह क्यों पढ़ा रहा हूं, क्योंकि आज का अपना हेडिंग ही है स्टूडेंट एल्डिहाइड समूह का आईयूपीएसी नामकरण। तो वन टू थ्री हो गया, फोर हो गया, फाइव हो गया, सिक्स हो गया। अब यहां पर कहोगे तीन एक्स्ट्रा बच रहे हैं, एक तो सी एच थ्री, एक तो सी एल और एक तो बी आर, ये तीन चीजें एक्स्ट्रा है। और इसका नाम है स्टूडेंट मेथिल। क्या है? मेथिल है। क्या है? मेथिल। इसका नाम है क्या? क्लोरो, जो कि सी से शुरू होता है। ये है ब्रोमो, तो बी से शुरू, शुरू होता है, ठीक है। क्या होता है स्टूडेंट? ब्रोमो। चलो फटाफट देखो, तो पहले जो एक्स्ट्रा है उनको लिख लेते हैं। तो देखिए लिखते हैं स्टूडेंट कितने नंबर पे, सबसे पहले ये एम है, ये सी है और ये बी है। तो सबसे पहले बी आता है तो फोर ब्रोमो, चार नंबर पे ब्रोमीन जुड़ा हुआ है तो फोर ब्रोमो। इसके बाद तीन नंबर पे क्लोरीन तो थ्री क्लोरो, थ्री क्लोरो हो गया। फिर स्टूडेंट यहां पे देखिए दो नंबर पे मेथिल जुड़ा हुआ तो टू मेथिल, ठीक है ना। इसके बाद कार्बन की संख्या काउंट करें, एक दो तीन चार पांच छह, तो छह को बोलते हैं हेक्सेन। और स्टूडेंट वन अल, तो वन अल कर दिया, या हेक्सेन नल कर सकते हैं या हेक्सेन वन अल कर सकते हैं। तो ये रहा स्टूडेंट आज का कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो आशा करता हूं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और एक आपको, आपके लिए एक होमवर्क देता हूं जो कि आप लोग करना और कमेंट बॉक्स में इसका नाम बताना। यहां पर मैं कर देता हूं सी एच थ्री, यहां पर मैं कर देता हूं सी एच टू, यहां पर सी एच टू, यहां पर स्टूडेंट मैं कर देता हूं, यहां पे सी एच कर देता हूं और यहां पर सी एल जोड़ देता हूं और सी एच ओ जोड़ देता हूं और यहां पर सी एच थ्री जोड़ देता हूं। इस पे आपको कुछ बताता हूं आपको नामकरण कैसे करना है। तो स्टूडेंट यहां से ध्यान रखना, ये आपका कार्बनिक श्रृंखला हो जाएगा। इसका आईयूपीएसी नामकरण आपको ही करना है, केवल मैं नंबरिंग करना सिखा दे रहा हूं। यहां पे आप नंबरिंग कर दोगे, तीन चार पांच हो गया। और स्टूडेंट यहां पे कुछ चीजें और है जो दो अलग चीजें जिनका नाम पहले लिखोगे क्लोरीन और क्या मेथिल। तो दो नंबर पे मेथिल जुड़ा हुआ है, दो नंबर पर क्लोरीन जुड़ा हुआ है, तो क्लोरीन को क्लोरो करते हैं। एक चीज मैं और आपको यहाँ पे क्लियर कर दे रहा हूं, क्लोरीन को क्लोरो IUPAC नामकरण में लिखते हैं, फ्लोरीन को फ्लोरो कहते हैं। क्या कहते हैं स्टूडेंट? फ्लोरो, ठीक है। और ब्रोमीन को ब्रोमो, ये तीन मेन रूप से आ, आते हैं। और स्टूडेंट आयोडीन को आयोडो, ये आपका चौथा। तो ये आपके पास हेलोजन समूह के तत्व हैं। फ्लोराइड, क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड साधारण नामकरण में, chloro, fluoro, bromo, iodo IUPAC नामकरण में प्रयोग होता है। तो आशा और उम्मीद है स्टूडेंट ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। इसी प्रकार के नए वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लेना, ठीक है स्टूडेंट। और कमेंट बॉक्स में थोड़ा सा कुछ अच्छी बातें कहा करें ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले कि कैसा लग रहा। गंदा लग रहा तो गंदा ही कह दो, ताकि हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिले कि वाकई में हमें इसमें कुछ ना कुछ सुधार करना है। तो चलते हैं स्टूडेंट, इजाजत दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।